हमारे साथ श्री रघुनाथ तो किस बात की चिंता, शरण में रख दिया जब माथ तो किस बात की चिंता। न खाने की न पीने की न जीने की न मरने की, न खाने की न पीने की न मरने की न जीने की, रहे हर सांस, रहे हर सांस में प्रिय नाम तो किस बात की चिंता। चलिए भाई साहिब, सो आ जाएंगे सभी के सभी लोगन फटाफट से। Come on everybody, very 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 good morning to all of you. आ जाइए भाई साहिब जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से। प्रवीण चौधरी यानी कि आपके पीसी बाबा का आप सभी लोगों को वापस से तहे दिल से नमस्कार। Good evening sir, good evening, good evening, good evening. Love from executive Udit मेरे भाई, लव you to, बहुत बहुत प्यार, राधे राधे। गुड इवनिंग, जय बजरंग बली की जय हो। आ जाओ भाई साहब, जैसे जैसे आते जा रहे हैं सबसे पहला काम आप कर देंगे कि लाइक का बटन जो आपको वहां पे दिया हुआ है उस बटन को आप दबा दीजिएगा और आपका जो प्यार है cscartindia के टुवर्ड्स वो आप बरसा दीजिएगा मेरे भाई, उसमें कोई भी कमी जो है वो नहीं आनी चाहिए। ये रिक्वेस्ट है मेरी आप सभी लोगों से, राइट। जल्दी से जल्दी से फटाफट से काम जो है वो कर दीजिएगा। सिमरन लव you to बेटा, बहुत बहुत प्यार आपको भी। Good evening sir, good evening, good evening. जय घंटा लाल, जय घंटा लाल की जय। Good evening sir, good evening, जय Shri Ram. Good evening, good evening, good evening, good evening, good evening, very good evening to all of you. फटाफट से फटाफट से लाइक का बटन दबा के अपना अटेंडेंस जो है वो मार्क कर दीजिएगा जल्दी से जल्दी से जल्दी से। जय श्री राम, जय श्री राम, राम राम गुरुजन, राम राम प्रिंस मेरे भाई। आ जाओ जी, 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 आ जाओ जी। ला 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 ला। रुद्राक्ष मेरे भाई, foundation of the accounting and the auditing नाम से एक पेपर था जो अब नहीं है। अकाउंट्स में दिक्कत आएगी? नहीं आएगी मेरे भाई, बिल्कुल भी नहीं आएगी, डोंट वरी एट ऑल, सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। इसी के साथ में प्रत्युष श्रीवास्तव के द्वारा ट्वेंटी रुपीज़ का super chat, love you to मेरे भाई, बहुत बहुत प्यार आपको। शाउट आउट टू यू छोरा जाट का, क्या बात है चौधरी साहब, बहुत ही बढ़िया। लाइव शुरू हुआ क्या? तो तुमको क्या लग रहा है अन्नू अनुषा, तुमको क्या लग रहा है, क्या चल रहा है यहाँ पे? सत श्री अकाल सर, सत श्री अकाल, सत श्री अकाल, सत श्री अकाल सर। आप एग्जीक्यूटिव भी पढ़ाते हो? यस बेटा, एग्जीक्यूटिव भी पढ़ाते हैं। Mohammad Amin sir, I am your executive student और आपके पढ़ाने का तरीका बहुत अच्छा है sir, thank you so much, thank you so very much to you मेरे भाई कि आपने जो हमारा काम है उसका इतना अप्रिशिएट किया।
बहुत बहुत प्यार, आपको भी बहुत बहुत प्यार। चलिए भाई साहब, so let us move ahead, बढ़ते हैं आगे बिना टाइम को यहाँ पे वेस्ट किए। सबसे पहले एक हल्का सा रिवीजन जो है वो अपन यहाँ पे कर लेते हैं कि कल की क्लास में हमने किस चीज़ के बारे में डिस्कशन किया था, क्या अपन ने कल की क्लास में पढ़ा था। सबसे पहले वाले पेज पे हमने यहाँ पे देखा कि अगर बोले कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के बारे में बात की जाए तो इसको जो एडॉप्ट करने का काम किया गया था बाय the constituent assembly, ये बोले किया गया था भाई साहब कब, 26 नवंबर 1949 का वो दिन था जब बोले ये वाला काम जो है वो यहाँ पे किया गया था। सर उस दिन को कॉन्स्टिट्यूशन डे के नाम से जाना जाता है, यानी कि अगर हम चाहें तो हिंदी में संविधान दिवस के नाम से इसको बुला सकते हैं। लेकिन सब बोले इस दिन के एग्जैक्टली तीन महीने के बाद में, यानी कि 26 जनवरी 1950 का वो दिन था जिस दिन को रिपब्लिक डे के नाम पे जाना जाता है, क्योंकि इस दिन बोले हमारे संविधान को लागू करने का काम जो किया गया था, यानी कि ये डिसाइड किया गया था कि हमारे कंट्री में जो भी काम किया जाएगा वो बोले संविधान के हिसाब से किया जाएगा, और अगर कोई भी नया कानून बनाया गया जो कि संविधान के हिसाब से नहीं होगा तो उसे असंवैधानिक कह दिया जाएगा। ठीक है, सब बोले कॉन्स्टिट्यूशन को अडॉप्ट करने के लिए एक असेंबली क्रिएट की गई थी जिसे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का नाम जो है वो दिया जाता है। ठीक है, सो इसको ड्राफ्ट करने का जो काम है वो बोले वैसे एक कमेटी को दिया गया था जिसके हेड कौन थे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी थे। ठीक है, जिनको बोले कॉन्स्टिट्यूशन का फादर जो है वो भी कहा जाता है। सर ये अगर मैं लिखित कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से बात करूं तो सबसे लंबे वाला कॉन्स्टिट्यूशन है जिसकी ओरिजिनल कॉपी जो है वो इंग्लिश में तो बनी ही बनी, लेकिन साथ में हिंदी में भी बनाई गई। और हीलियम से भरे हुए डब्बों के अंदर बोले क्या किया गया है, पार्लियामेंट के अंदर इसको प्रिजर्व करने का काम जो है वो बोले भाई साहब यहाँ पे किया गया। सर जिस टाइम पे इस चीज को लागू किया गया था वो टाइम पे इसके अंदर 22 पार्ट थे, 395 आर्टिकल्स थे और 8 बोले क्या होते थे, शेड्यूल होते थे। बट अगर मैं आज की डेट के हिसाब से बात यहां पे करूंगा तो 106 अमेंडमेंट आने के बाद में जो पार्ट्स है वो 22 है, आर्टिकल 395 है और शेड्यूल जो है वो यहाँ पे कितने हैं आपके 12 हैं। सर ऑल दो ऐसा नहीं है कि पार्ट्स यहाँ पे बड़े नहीं है, बट ये बहुत ध्यान से सुनिएगा कि जैसे बोले पार्ट 4 था तो 4ए आ गया, पार्ट नंबर 9 था, सॉरी पार्ट नंबर 9 था तो इसके बाद में 9ए जो है ये वाला पार्ट यहाँ पे आपको इंट्रोड्यूस जो है वो कर दिया गया था। गॉट the point, ठीक है साहब। सेम ऐसे अगर मैं आर्टिकल्स के बारे में बात करूंगा तो आर्टिकल नंबर 10 के बाद में आर्टिकल नंबर 10ए आ गया, आर्टिकल नंबर 21 के बाद में 21ए आ गया, ठीक है। फिर इसके बाद में अगर आप बात करोगे तो आर्टिकल नंबर 51 के बाद में 51ए जो है वो बोले भाई साहब आपका यहाँ पे आ गया। तो इस तरीके से सब पार्ट और सब आर्टिकल जो आपके हैं वो इंट्रोड्यूस किए गए, इसलिए आज भी कहा जाता है कि नंबर ऑफ आर्टिकल जो आपके हैं वो उतने ही रहेंगे और नंबर ऑफ पार्ट जो आपके हैं वो भी आपके उतने ही रहने वाले होंगे। लेकिन अगर मैं शेड्यूल के बारे में बात करूं तो yes there is something called as what, ninth वाला schedule, yes there is something called as what, 10th वाला schedule, yes there is something called as what, 11th वाला schedule, and yes there is something called as what, 12th वाला शेड्यूल। तो चार शेड्यूल जो है उसके बाद में ऐड किए गए हैं। और ध्यान रखिएगा कि शेड्यूल जो होते हैं वो क्या होते हैं, सबऑर्डिनेट होते हैं to the constitution of India. तो इसी वजह से यहां पे अगर बात करें तो इसकी वजह से आपका जो संविधान है उसमें कोई चेंज वहां पे नहीं आ रहा है, इस बात को भी यहाँ पे ध्यान जो है वो रखिएगा, ठीक है। चलिए फिर इसके बाद में आ जाओ भाई साहब आगे।
हमने कहा कि हमारा कंट्री का जो कॉन्स्टिट्यूशन है ये लंबा है, कितना? बहुत लंबा है। अच्छा भैया एक बात बताओ, अब इतना लंबा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया सर इसको पूरा पढ़ना पड़ेगा तब जाके उसके अंदर की बात जो है वो समझ में आएगी। तो कुछ ऐसा नहीं है क्या ट्रेलर टाइप में, जैसे मूवी वगैरह होती है, बोले दो घंटे की ढाई घंटे की मूवी देखेंगे, उससे अच्छा है पहले उसका ट्रेलर देख लेते हैं। ट्रेलर देख के समझ में आ जाएगा कि मूवी के अंदर कौन सी चीज के बारे में बात की गई है। फॉर एग्जाम्पल फाइटर नाम की जो मूवी है वो आपने देखी होगी या उसका ट्रेलर जो है वो आपने देखा होगा। जिन लोगों ने मूवी को नहीं देखा है, ट्रेलर देख लिया, उसमें आपको ये समझ में आ गया होगा कि इस मूवी के अंदर जो फाइटर प्लेन वगैरह होते हैं उसको सेंटर में रखते हुए एक स्टोरी जो है वो बनाई गई होगी। भाई साहब आ गया समझ में? बोले हाँ। कैसे समझ में आया? बोले ट्रेलर देख के समझ में आया। तो ये बहुत ध्यान से सुनिएगा। कानून कहता है कि अगर कोई ऐसा लॉ है, कोई ऐसा कानून है जिसका लेंथ थोड़ा सा ज्यादा है, तो उसका क्रक्स समझने के लिए आप बोले अगर चाहो तो उसके साथ में एक प्रस्तावना जो है, प्रियम्बल, प्रस्तावना, इंट्रोडक्टरी पार्ट जो है, ये बोले भाई साहब आप यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हैं। ठीक है, तो सेम ऐसी अगर मैं कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के बारे में बात यहाँ पे करूं तो इसका एक प्रस्तावना जो है वो यहाँ पे बनाया गया, एक प्रियम्बल जो है वो बनाया गया। और ये जो प्रियम्बल है ना, ये प्रियम्बल आपके कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिक स्ट्रक्चर जो है उसके बारे में आपको बता देता है। क्या बताता है? बताता है कि इस कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से हमारा देश क्या है, बताता है कि इस कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से हमारे देश का जो नागरिक होगा उसके लिए क्या-क्या चीजें इंश्योर यहां पे करी जा रही है। गॉट द पॉइंट? तो सबसे पहले ध्यान दीजिएगा, सब प्रियम्बल में ऐसा कहा गया क्या, दैट वी, कौन we? The people of this country, the citizen of this country has resolved. Resolve करने का मतलब क्या होता है? डिसाइड करना। हमने यहां पे डिसाइड किया, क्या डिसाइड किया? टू कॉन्स्टिट्यूट इंडिया, कि हम इस देश को बना रहे हैं, हम इंडिया दैट इज भारत, ठीक है, इसको बोले यहां पे बना रहे हैं as sovereign socialist secular democratic republic. ये बहुत ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले दिमाग में सवाल आएगा, सर ये सॉवरेन का मतलब क्या होता है? मतलब आपने बोला कि हम डिसाइड कर रहे हैं कि आज के बाद में हमारा देश जो होगा, यानी कि इंडिया, जैसे कि भारत का नाम दिया जा रहा है, वो बोले यहाँ पे क्या रहेगा? सॉवरेन रहेगा। सर सॉवरेन होने का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है एक आजाद, इंडिपेंडेंट है भाई साहब, और दूसरा सुप्रीम, मतलब हमारे देश के अंदर अगर बात करूंगा तो नागरिकों के लिए देश से बढ़कर और कुछ भी नहीं है। गॉट द पॉइंट? और हमारा देश क्या है? आजाद है भाई साहब, ये किसी दूसरे देश के अंडर में काम नहीं करेगा। भले ही पहले अंग्रेजों का राज हुआ करता था, अब वो जा चुके हैं, उसके बाद में अगर बात करेंगे तो हमारे देश की अपनी एक पहचान है भाई साहब आज के बाद में। और ये क्या है, किसी भी कंट्री के अंडर में नहीं है, ये आजाद है।
पहली चीज। दूसरा सर बोले सोशलिस्ट है सर। सोशलिस्ट का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब है सामाजिक। हमारे कंट्री में जो भी काम किया जाएगा किसी एक आधे इंसान को आगे बढ़ाने के लिए नहीं किया जाएगा। हमारे देश में कोई भी राजा नहीं होगा, हमारे देश में कोई भी महाराजा नहीं होगा। जो भी काम किया जाएगा वो पब्लिक वेलफेयर के लिए किया जाएगा, पब्लिक को सेंटर में रख के किया जाएगा। अगर सरकार बनेगी तो जनता के हिसाब से बनेगी, अगर सरकार टूटेगी तो चूंकि जनता नहीं चाहती कि वो सरकार बने इसलिए वो सरकार क्या होगी, टूट जाएगी और इलेक्शन करके नई सरकार जो उसको वहां पे चूज किया जाएगा। ठीक है, मतलब हमारे कंट्री में पर्सनल वेलफेयर जो उसको ध्यान नहीं दिया जाएगा, बल्कि जो सोसाइटी के लिए सही होगा, जो सोसाइटी के हित में होगा, जो पब्लिक के हित में होगा, उस चीज पे काम जो है वो यहां पे किया जाएगा। तो सोशलिस्ट है। Got the point. Socialist होने के साथ साथ में क्या है, सेक्युलर भी है भाई साहब। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वाली चीज है जिसकी वजह से ये कहा जाता है कि हमारे देश में विभिन्नताओं में एकता वाला देश है भाई साहब। कैसे सर? 18 से भी ज्यादा बोलियां, लैंग्वेज नहीं बोल सकते, लैंग्वेज का मतलब भाषा होता है जिसमें लिपि वगैरह होती है, लेकिन सर बोली कह सकते हैं सर, बोलियां, सॉरी गलत बोल दिया मैंने, 18 से ज्यादा भाषाएं बोली जाती हैं और 2100 के आसपास बोलियां बोली जाती भाई साहब। ठीक है, जैसे जितना मैं जानता हूं बागड़ी, देशवाली, राजस्थानी, ठीक है, वगैरह वगैरह वगैरह, ऐसी बोलियां बोली जाती हैं। अगर आप जाओगे कहीं पे भी तो 10-10 किलोमीटर में पानी का जो टेस्ट है वो चेंज होता है भाई साहब। बताओ, पूरे कंट्री में अगर आप जाओगे तो कहीं पे आपको हरियाली मिलेगी, थोड़ी देर के बाद में जाओगे रेगिस्तान मिलेगा, फिर आपको बड़े-बड़े पहाड़ मिलेंगे, फिर आपको ऊंचे-ऊंचे पहाड़ मिलेंगे, फिर आपको चौड़े-चौड़े पहाड़ मिलेंगे, फिर आपको काली मिलेगा, फिर आपको समंदर मिलेगा, फिर आपको बर्फ मिलेगी। सर ये सारी चीजें जो हैं ये बोले हमारे ही कंट्री में है, बाकी किसी और कंट्री में आपको ये नहीं मिलेगा। Got the point. So because of that reason हमारी कंट्री में ये कहा गया कि हमारी कंट्री धर्मनिरपेक्ष है। सर धर्मनिरपेक्ष इसका मतलब क्या हुआ, ये बहुत ध्यान से सुनिएगा। इसका मतलब ये हुआ कि हमारे कंट्री का अपना खुद का कोई रिलीजन नहीं है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं पाकिस्तान के बारे में, उसे मुस्लिम कंट्री कहा जाता है। अगर मैं बात करूं इंग्लैंड के बारे में, क्रिश्चियन कंट्री है सर। अगर मैं बात करूं इजराइल के बारे में, सर ज्यूइश कंट्री है सर। Got the point. ऐसे अगर आप हमारे देश के बारे में बात करें तो भले ही यहां पे 82% से लेके 84% हिंदू लोग रहते हैं, आप ये नहीं कह सकते कि हमारी कंट्री जो है वो क्या है, हिंदू कंट्री है। सर तो क्या कहा जाएगा, इसे धर्मनिरपेक्ष कंट्री का नाम जो वो दिया जाएगा। मतलब हमारे कंट्री का कोई धर्म नहीं है। तो क्या बात कर रहे हो, हमने तो सुना है कि हमारे कंट्री में हिंदू लोग रहते हैं, हमारे कंट्री में मुस्लिम भी रहते हैं, हमारे कंट्री में सिख भी होता है, हमारे कंट्री में ईसाई भी है, हमारे कंट्री में जूश भी है।
बौद्ध धर्म वाले भी हैं, जैन धर्म वाले भी हैं, और आप कह रहे हो हमारे कंट्री का कोई धर्म नहीं है। तो ये बहुत ध्यान से सुनिएगा। हमने कहा एक तरफ है हमारी कंट्री इंडिया और दूसरी तरफ है हमारी कंट्री में रहने वाले पीपल, यानी कि जो भी सिटीजन है वो। तो क्या कहा गया, आप कौन से धर्म को अपना रहे हो आपकी मर्जी है, कोई रोक टोक नहीं। आपको जिस धर्म का पालन करना है, जिस धर्म को अपनाना है, जिस धर्म में कन्वर्ट होना है, सब आपकी मर्जी है। हमारा देश आपको यहां पे ये नहीं कहने वाला कि तुम इस धर्म को फॉलो क्यों कर रहे हो, तुम वो वाले धर्म को फॉलो क्यों नहीं कर रहे, तुम ये वाला काम क्यों कर रहे हो, तुम वो वाला काम क्यों नहीं कर रहे हो। ऐसा कोई नहीं बोलेगा आपको। कोई आपको ये नहीं कहने वाला कि भैया इस कंट्री में तुम नमाज मत पढ़ो क्योंकि ये हिंदू कंट्री है, तुम इस कंट्री के अंदर पूजा पाठ मत करो क्योंकि ये मुस्लिम कंट्री है, ऐसा तुमको कोई यहां पे बोलने वाला नहीं होगा। ये समझा? उल्टा अगर कोई तुमको ये वाले काम करने से रोकता है तो ऐसे केस में उसके अगेंस्ट में एक्शन लेने की बात जो जरूर की जा सकती है, ठीक है। लेकिन हां, आप बोले क्या बोलते हैं इस चीज को, यज्ञ हवन करेंगे, पूजा पाठ करेंगे, या फिर आप नमाज पढ़ेंगे, उससे अगर किसी दूसरे को तकलीफ हो रही है, कैसे आप रोड के बीच में खड़े होकर ये सब काम कर रहे हो, ये चलेगा क्या? तो ये बोले भाई साहब आपको अलाउड नहीं होगा, इस बात को ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए फिर इसके बाद में अगला पॉइंट है वेरी मच इंपॉर्टेंट, क्या? डेमोक्रेटिक मतलब लोकतांत्रिक। सर हमारे कंट्री में तंत्र, तंत्र का मतलब यहां पे क्या हुआ? सरकार, ठीक है, मतलब इसका क्या हुआ? राजा। कौन चूज करेगा? सब बोले जनता की कंट्री है, लोगों की कंट्री है, तो लोग डिसाइड करेंगे। अगर लोग कहें कि कोई चाय बनाने वाला बंदा जो है वो हमारे देश का प्रधानमंत्री बनेगा तो बनेगा। अगर लोग कहें कि कोई बंदा जो बोले झाड़ू लगाने का काम करता था खो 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 करके, वो बंदे को बोले सीएम बनाने का है तो बनाएंगे बोले भाई साहब। अगर देश की जनता ये बोले कि कोई आदमी जो कि अनपढ़ गंवार आदमी है उस बंदे को पूरा का पूरा बिहार सौंप दिया जाएगा कई सालों के लिए, उसको सीएम बना दिया जाएगा, सर जनता की मर्जी भाई साहब, तुम्हारा देश है, तुमको जो करना है वो करो, you decide. जनता को बोल दिया आप डिसाइड करो, यहां पे कोई नेपोटिज्म नहीं चलेगा कि भैया सो एंड सो बंदा हमारे देश का प्रधानमंत्री था, अब उसका बेटा प्रधानमंत्री बनेगा, फिर उसका बेटा प्रधानमंत्री बनेगा, फिर उसका बेटा प्रधान, ऐसा नहीं चलेगा सर। हमारे देश में ऐसा नहीं होता जैसे नॉर्थ कोरिया के अंदर होता है। गॉट द पॉइंट? डेमोक्रेटिक है सर। सरकार जो है हर पांच साल के बाद में चेंज होगी, और वो जो सरकार पांच साल के बाद में चेंज होगी वो कौन रहने वाला होगा ये जनता डिसाइड करेगी। हम लोगों के पास में वोटिंग करने का अधिकार है, सब्जेक्ट टू कंडीशन की हमारी एज जो है वो 18 साल की होनी चाहिए, उससे ज्यादा की होनी चाहिए, और हमारे पास में इलेक्शन कार्ड जो है वो रहना चाहिए। अंडरस्टूड द पॉइंट? ठीक है साहब। फिर इसके बाद में यहाँ पे एक और चीज बोलेगी क्या? रिपब्लिक सर। रिपब्लिक का मतलब क्या है? By the people, for the people, of the people. काफी सारे बच्चे कहते हैं कि सर डेमोक्रेटिक और रिपब्लिक दोनों में सेम बातें बोली गई है, दोनों अलग कैसे हो गए सर?
दोनों चीजें तो सेम ही है ना। आंसर इज नो। यहां पे कहता है कि हमारा देश जो है it is by the people, for the people, of the people. और यहां पे कहा जाता है क्या कि जब आप हमारे देश को चलाने वाली सरकार को चूज करने की बात करेंगे तो ये सरकार जो है वो कौन डिसाइड करेगा? ये बोले भाई साहब जो आपके लोग हैं वो डिसाइड करेंगे। तो दोनों में क्या है, फर्क है। यहां पे देश किसका है उसकी बात की गई है और यहां पे देश की सरकार कौन चूज करेगा उसके बारे में बात जो है यहां पे करेगी। ठीक है सर, ध्यान से इस चीज को याद करने के लिए आप सिंपली एक निमोनिक बना सकते हैं, that is what D R S three, Dhoni review system का तीन गुना। ठीक है, D R S three Dhoni review system जो आपका है उसका तीन गुना। गॉट द पॉइंट? बोले ठीक है भाई सब, चलिए बहुत ही बढ़िया। तो ये बहुत ध्यान से, डी मतलब डेमोक्रेटिक, आर मतलब रिपब्लिक, एस मतलब सॉवरेन। फिर इसके बाद में यहां पे जो दो एस की बात की गई है, जिसमें से एक है आपका सामाजिक होना और दूसरा है आपका सेक्युलर होना। इसमें एक बात ध्यान रखिएगा, क्या सर ये दो शब्द जो है ना, ये जब 1950 में हमारा संविधान लागू किया गया था तब ये दो शब्द वहां पे होते ही नहीं थे। तो सर उसके कई साल के बाद, तकरीबन 26 साल के बाद, ठीक है, 1976 में जब फोर्टी सेकेंड टाइम अमेंडमेंट लाया गया, चेंज लाया गया संविधान के अंदर, कब की बात है? फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 की बात है। ये जब लाया गया ना भाई साहब, तो उसके बाद में ये दो शब्दों को यहां पे ऐड किया गया। ठीक है, यानी कि अगर मैं इसके पहले की बात करूं, जिस टाइम पे हमारा संविधान लागू किया गया था तब खाली ये तीन चीजें हुआ करते थे। कहा गया था हमारा देश सॉवरेन है, डेमोक्रेटिक है और क्या है, रिपब्लिक है। इसके अलावा और कुछ भी नहीं कहा गया था, दैट्स इट, इतना ही कहा गया था। ये समझ में आया ऐसा? बोले ठीक है सर। अच्छा, फिर इसके बाद में और भी चीज कही गई, क्या सर? बोले देखिए, चूंकि आप हमारे देश के नागरिक हैं और हमारा देश आजाद है और आप आजाद देश के, आजाद भारत के नागरिक हैं, तो हमारा देश सिक्योर करता है at least to all of its citizens.
भैया इसे ना खिला सकूँ।
चलिए क्या कहा, सिक्योर करता है टू ऑल इट्स सिटीजन। सबसे पहला जस्टिस। जस्टिस मतलब न्याय सर, किसी के साथ में कुछ गलत नहीं होना चाहिए। ठीक है, किसी भी पॉइंट ऑफ व्यू से बात करो, सामाजिक पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ गलत नहीं होना चाहिए। कोई आदमी है, बोले बाकी समाज एक तरफ, ये आदमी एक तरफ, क्यों ऐसी बोले, शक्ल का काला आदमी है, ठिंगा आदमी है, हैं, या फिर कुछ और आपने बोला, घुंघराले बालों वाला है, ठीक है, मतलब आपने सामने वाले के कास्ट के बेसिस पे, रंग भेद के बेसिस पे, रिलीजन धर्म के बेसिस पे कि सो एंड सो धर्म से बिलोंग करता है वगैरह वगैरह वगैरह, आपने उसको अलग ही रखा। ठीक है, बाकी सबके लिए एक कानून बनाया और ये आदमी के लिए अलग कानून बना दिया, क्या ये चलेगा क्या? नहीं सर।
ठीक है सर, सामाजिक तौर पे किसी के साथ में कुछ गलत नहीं होना चाहिए, अगर हो रहा है तो उसको जस्टिस मिले। सर बोले इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से किसी के साथ में गलत नहीं होना चाहिए, अगर हो रहा है तो उसको भी जस्टिस मिले। पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से किसी के साथ में गलत नहीं होना चाहिए और अगर हो रहा है तो उस बंदे को भी जस्टिस जो है वो वहां पे मिले। ये बोले संविधान इंश्योर करता है। कैसे पढ़ेंगे आगे चल के कैसे करता है, ठीक है। दूसरा, चूंकि आप आजाद भारत के नागरिक हैं तो उस वजह से बोले आपको यहां पे आजादी भी मिलेगी, you will get the liberty. आजादी जो है वो बोले आपको यहां पे मिलेगी। गॉट द पॉइंट? किन चीजों की? कम से कम पांच चीजों की। पहला, आप क्या सोचते हैं, आप अपने विचारों को कैसे व्यक्त करना चाहते हैं, एक्सप्रेस करना चाहते हैं, आप कौन सी चीज में बिलीव करते हैं, आप किसमें फेथ रखते हैं और आप किसकी पूजा करते हैं, आपकी मर्जी। आपको कोई काम अच्छा लगा, you can say about it. आपको कोई काम बुरा लगा, you can say about it. आपको लगता है कि राम मंदिर बनना चाहिए, बहुत अच्छी चीज है, you can say about it. आपको लगता है कि राम मंदिर बनने से अच्छा कोई हॉस्पिटल बनना चाहिए था, कोई होटल बनना चाहिए था, जॉब्स मुहैया करवाई जानी चाहिए थी, you can say about it. आप क्रिटिसाइज भी करने का काम कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, चलेगा। गॉट द पॉइंट? लेकिन लेकिन इसमें एक बात बहुत ध्यान से सुनिएगा, क्या क्रिटिसिज्म करने के नाम पे अगर आप दंगे भड़काने की कोशिश करेंगे तो ये नहीं चलेगा, ये नहीं चलेगा। आप अपना पक्ष, अपना पहलू रखने की बात कर रहे हैं, ठीक है, समझ में आता है, लेकिन अगर आप पहलू रखने के नाम पर क्या कर रहे हो, राजनीति खेलने की कोशिश कर रहे हो, जनता को भड़काने की कोशिश कर रहे हो, गॉट द पॉइंट? तो ये जो बात होगी बोले बिल्कुल भी यहाँ पे अलाउड नहीं होगी। अभी रिसेंटली कल परसों की बात है, मैंने वो एक बीबीसी की न्यूज सुनी थी, ठीक है, उसमें बीबीसी के अंदर मतलब एक प्रोपेगेंडा जो है वो वहां पे चलाया गया कि बोले राम मंदिर जहां पे बनाया गया है, ठीक है, बेचारे मुस्लिम्स की जगह जो है उसको बोले हड़प कर इलीगल तरीके से वहां पे बोले हिंदुओं ने क्या कर दिया, राम मंदिर जो है वो बना दिया। क्या ये प्रोपेगेंडा है? कैसे प्रोपेगेंडा है? ये बहुत ध्यान से सुनिएगा। उसी न्यूज चैनल पे अगर ये भी बात बताई जाती कि जिस जगह पे 2000 साल से हिंदू मंदिर हुआ करता था और उसको तोड़ के कोई दूसरे अफगानिस्तान से जो मुगल साम्राज्य से जो बंदा आया था उसने बोले वहां पे क्या किया, मस्जिद को बनाया और बोले वहां पे आपने जो भी काम करना था वो कर लिया। सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर वहां पे पास कर दिया और ये कहा दोनों का अपना अपना हक है, मस्जिद को भी जगह मिलनी चाहिए, राम मंदिर को भी मिलनी चाहिए। ये नहीं बताया गया, मतलब ठीक है आपका पक्ष होगा जो भी होगा, पर आप वहां पे ये तो बताओ कि भैया मस्जिद के लिए पांच एकड़ जगह जो है वो वहां पे अलग से दी गई है, जहां पे सरकार का ही पैसा लगा के वहां पे सबसे बड़ी मस्जिद, एशिया की सबसे बड़ी मस्जिद जो है वो बनाई जाएगी।
गॉट द पॉइंट. तो आजादी है बोले आपके पास में, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, लेकिन आजादी के नाम पे आप जो भड़काने का काम कर रहे हो, हिंदू और मुस्लिम के बीच में जो आग लगाने का काम, ये अलाउड नहीं होगा, ये नहीं चलेगा। ये समझ में आई बात? बोले ठीक है साहब। तो ये ध्यान रखिएगा, सबसे पहली बात क्या कहा, यस आपके पास में आजादी है, थॉट की आजादी है, एक्सप्रेशन की आजादी है, बिलीफ की आजादी है, फेथ की आजादी है और वर्शिप करने की आजादी है। ठीक है, अगर आपको लगता है पत्थरों में इंसान होते, सॉरी पत्थरों में भगवान होते हैं, पत्थर की पूजा कर लो। अगर आपको लगता है कि पेड़ पौधों में इंसान होते हैं तो आप उनकी पूजा कर लो। अगर आपको लगता है कि जो जानवर होते हैं, जैसे काला हिरन, बिश्नोई समाज मानता है कि ये उनके लिए भगवान तुल्य है, गॉट द पॉइंट, आप उनकी पूजा कर लो, मर्जी सर आपकी। ठीक है, आपको कोई रोकने वाला नहीं है, आप किसकी पूजा करना चाहते हैं आपकी मर्जी है। पीपल का पेड़ है, उसको आप पानी चढ़ाना चाहते हो चढ़ाओ, उसको धागा बांधना चाहते हो बांधो, नो इश्यूज एट ऑल, कोई मना नहीं करेगा। ठीक है, डन। फिर इसके बाद में अगला पॉइंट क्या कहता है, इक्वालिटी, मतलब समानता की बात यहां पे की गई। किस चीज की सर? कम से कम दो चीजों की। सर बोले सरकारी नौकरियों की बात करूं या सरकार का कोई भी बोले प्लेटफॉर्म वगैरह होगा, वहां पे अगर मैं मौका देने की बात यहां पे करूं तो अपॉर्चुनिटी सबको एक समान यहां पे मिलेगी। गॉट द पॉइंट. और बोले अगर मैं स्टेटस की बात करूं, यानी कि कानून की नजरों में अगर मैं आपको समझने की बात करूं तो सबको एक समान जो है वो वहां पे समझ के चला जाएगा। गॉट द पॉइंट. बोले ठीक है साहब। फिर इसके बाद में बोले फ्रेटर्निटी, मतलब भाईचारा, ब्रदरहुड, सबको बोले एक साथ में मिलके चलना है, भाईचारे के साथ में आपको रहना है। ठीक है, जो भी बोले धर्म है, जो भी बोले आपका जाति है, सब चीजों को साइड में कर दो और सभी लोग क्या करेंगे, अपने आप को आगे बढ़ाने के हिसाब से, देश को आगे बढ़ाने के हिसाब से काम जो है वो बोले हम लोग करेंगे। ठीक है, तो फ्रेटर्निटी अमंग ऑल, भाईचारा जो है उसको अपने को बढ़ाना है। साथ में इस बात का भी ध्यान रखना है कि किसी भी इंडिविजुअल यानी कि जो भी आम आदमी है उसका जो आत्मसम्मान है, डिग्निटी मतलब आत्मसम्मान जो भी रहेगा उसको ठेस नहीं पहुंचानी। गॉट द पॉइंट. और ये करने के साथ साथ अगर मैं बात यहां पे करूं तो एकता जो है ये बनाए रखनी भाई साहब, क्या करेंगे, एकता, यूनिटी जो है वो बनाए रखनी है और साथ में ईमानदारी के साथ में काम जो है वो बोले भाई साहब यहां पे अपने को करना है। ठीक है, इसमें भी एक बात ध्यान रखिएगा कि इंटीग्रिटी वर्ड जो है ये पहले नहीं होता था, लेकिन फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट जो कि अगेन 1976 में आपका यहाँ पे आया था, उसके बाद में ये वाले शब्द को यहाँ पे क्या किया गया, ऐड जो है ये बोले यहाँ पे आपका किया गया। अंडरस्टूड द पॉइंट भाई साहेब, ये कहानी समझ में आई क्या सभी लोगों को, हाँ और या फिर ना? क्लियर है? चलिए, नसीम शेख, तो राम क्या कर रहे थे तब जब मंदिर तोड़ा? वही जो बाबरी मस्जिद टूटने पे।
अल्लाह कर रहे थे। बिना मतलब में क्यों बिना मतलब में झगड़े करने मेरे भाई, हैं? चीजें उल्टी सीधी अगर अपन करेंगे तो आपस में लड़ाइयां ही होनी है। गॉट द पॉइंट. एक बात बहुत ध्यान से सुनिएगा, हिंदू और मुस्लिम जो है ना, आम आदमी जो है वो आपस में बैर नहीं चाहते, ठीक है। ये जो आग भरने की कोशिश की जाती है वो पॉलिटिकल लोगों के द्वारा की जाती है, फिर चाहे वो हिंदू होगा और फिर चाहे वो मुस्लिम होगा। गलती तुम्हारी या मेरी नहीं है। गॉट द पॉइंट. लोग अपना पॉलिटिकल एजेंडा जो है उसको पूरा करना चाहते हैं, जिसकी वजह से तुम्हारे मन में और मेरे मन में बैर जो है वो पैदा किया जाता है, राइट। तो ये सब चीजें छोड़ दो मेरे भाई, इसका कोई मतलब नहीं आता है। और सिंपल तरीके से चीजें जो हैं खुद भी समझेंगे तो ज्यादा बेहतर रहेगा, है ना। तो चलिए ये ध्यान में रखेंगे। ओके भाई साहब, so let us move ahead, बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं अगले टॉपिक के बारे में। सबको क्लियर है भाई साहब यहाँ पे? सर एससी एंड एसटी को क्यों दिया जाता है जब सब इक्वल है? तो करेंगे बात, आगे चल के बताऊंगा उसके बारे में भी, ठीक है। चलिए ओके, प्लीज स्पैम नहीं करेंगे, प्लीज स्पैम नहीं करेंगे, ठीक है। जय श्री राम मेरे भाई। एस सी एस टी वाला जो पॉइंट है इसके बारे में मैं आपको ऑलरेडी भूल चुका हूं, प्लीज स्पैम ना करो, ठीक है। चलिए सर, इसके नोट्स कहां पे मिलेंगे, इसके नोट्स कैसे बनाए? बनाने क्यों है, नोट्स हैं ऑलरेडी आपके पास में। कहां पे है? जो cscartindia का व्हाट्सएप वाला ग्रुप है, वहां जाके अगर आप देखोगे तो आपको जो नोट्स होंगे वो वहां पे आपको मिल जाएंगे, वो आपको वहां पे मिल जाएंगे। गॉट द पॉइंट. सिंपल तरीके से आपको क्या करना है, व्हाट्सएप ग्रुप पे जाना है। सर कहाँ है व्हाट्सएप वाला ग्रुप? तो इसी वीडियो के अगर आप डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो वहां पे जो व्हाट्सएप का ग्रुप होगा वो आपको वहां पे मिल जाएगा, ठीक है। सर फर्टिलिटी, अबे फर्टिलिटी नहीं है बे सुंदरम, फर्टिलिटी नहीं है, फ्रेटर्निटी मतलब भाईचारा, भाईचारा। गॉट द पॉइंट. सबको आपस में मिलकर चलना है, लड़ाइयां नहीं करनी है, ऐसा वहां पे आपको बोला गया है। अंडरस्टूड द पॉइंट भाई साहब? चलिए लेट्स मूव अहेड, बढ़ते हैं आगे। सर अगले पॉइंट पे आएंगे भाई साहब। क्या कहा गया? अगर बोले मैं कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के हिसाब से यहां पे बात करूं तो कहा गया कि स्ट्रक्चर ऑफ आवर कंट्री, यानी कि हमारे देश का या हमारे संविधान का जो स्ट्रक्चर है वो कैसा है। तो इसका जवाब आया कि स्ट्रक्चर जो है वो क्वासी फेडरल वाला है। हैं कैसा? Quasi federal. सर ये क्वासी फेडरल क्या होता है? मासी वर्ड तो सुना था कि वो मेरी मासी है, ये क्वासी क्या होता है? तो ये बहुत ध्यान से सुनिएगा। क्वासी का मतलब होता है अलाइक, अलाइक मतलब उसके जैसा।
अलाइक मतलब उसके जैसा। Got the point. Quasi federal, federal का मतलब क्या होता है? फेडरल का मतलब होता है डिस्ट्रीब्यूटेड। डिस्ट्रीब्यूटेड मतलब, मतलब किसी एक के कंट्रोल में नहीं है, तो सब बोले पावर को डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है। Got the point. Sir हमारे देश में ऐसा भी नहीं है कि सारा का सारा काम जो उसको डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है, और ऐसा भी नहीं है कि एक ही बंदे के पास में पूरा पावर है। हाँ, मेनली ये कहा जा सकता है कि कुछ काम ऐसे हैं जो कि एक ही सरकार के पास में है या फिर कुछ गिने चुने लोगों के हाथ में है, लेकिन अगर मैं मैक्सिमम चीजों के बारे में बात करूं ना तो पावर को डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है। ठीक है, तो ये बहुत ध्यान से सुनिएगा। हमारे देश का स्ट्रक्चर ना तो फेडरल कहा जा सकता है और ना ही यूनिटरी कहा जा सकता है। फेडरल होता तो मतलब क्या होता कि पावर किसी एक के पास में नहीं है बल्कि उसको डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है, और यूनिटरी का मतलब यहां पे क्या होता कि पावर एक ही बंदे के पास में, पावर जो है वो एक ही जन के पास में है, ऐसा वहां पे कहा गया होता। ये समझ में आया? बोले ठीक है भाई साहब। तो यहां पे क्या कहा गया, मेनली आप ऐसा मान लो कि फेडरल के जैसा है। अच्छा फेडरल नहीं, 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 एग्जैक्टली फेडरल नहीं है, एग्जैक्टली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, लेकिन उसके जैसा ही है सर। ठीक है, चलिए sir, it have main features of the federal system. कुल मिला के छह ऐसे पॉइंट हैं जो यहां पे दिखाते हैं कि हमारी कंट्री जो है उसमें जो सिस्टम है ये कौन से वाला है, ये बोले भाई साहब मेनली आपका फेडरल वाला है। सर जैसे, जैसे बोले भाई साहब हमारे देश का जो संविधान है लिखित वाला, हमारे देश के संविधान के बारे में अगर मैं बात करूंगा तो इसको लिखा हुआ है भाई साहब, तो बाकी वालों का क्या लिखा हुआ नहीं होता है? होता होगा, बट वहां पे जो लिखा हुआ है शायद उसी को ही फॉलो करेंगे, ये जरूरी नहीं है। सो मतलब समझा नहीं, एग्जाम्पल मैंने कल भी दिया था आपको। अगर मैं नॉर्थ कोरिया के बारे में बात करूं तो वहां का जो राजा है, अगर उसने कल सुबह उठ के ये कह दिया कि आज देश में ये होना चाहिए तो वही होगा, कोई इसको क्रिटिसाइज नहीं कर सकता। अगर क्रिटिसाइज करते हुए पाए गए तो वो आपको फांसी की सजा भी दे सकता है। अगर आप बात करें कुछ समय पहले इराक के बारे में और लेबनान के बारे में, गद्दाफी जहां पे हुआ करता था, सद्दाम हुसैन जहां पे हुआ करता, क्या था? तानाशाही थी भाई साहब। वहां पे कॉन्स्टिट्यूशन क्या था सब, भले ही वहां पे लिखित वाला कॉन्स्टिट्यूशन हो या ना हो, लेकिन सद्दाम हुसैन ने जो कह दिया देश में वही होगा, गद्दाफी ने जो कह दिया देश में वही होगा। बाद में वो मरे, जनता ने उनको जान से मार डाला, लेकिन कहने का यहां पे मतलब मेरा ये है कि सर हमारे देश के अंदर कोई एक आदमी यहां पे राज करने का काम नहीं करता है। हमारे देश के अंदर कौन सा काम सही है, कौन सा काम गलत है, कौन सा काम लॉ के हिसाब से है, कौन सा काम लॉ के हिसाब से नहीं है, सर कौन सी कास्ट वालों को रिजर्वेशन दिया जाएगा, कौन सी कास्ट वालों को रिजर्वेशन नहीं दिया जाएगा, ये सारी चीजों के बारे में ऑलरेडी संविधान में लिखा हुआ है और उसी के हिसाब से काम होगा।
रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन। और ये बहुत ध्यान से, दूसरा पॉइंट इसी से ही जुड़ा हुआ, क्या? संविधान में जो लिखा हुआ है वही सबसे बड़ा है। संविधान जो है वही हमारे कंट्री में सबसे बड़ा है, मतलब हमारे कंट्री में ऐसा कोई भी काम नहीं किया जा सकता जो संविधान के अगेंस्ट में हो। बिकॉज ऑफ दैट रीजन अगर मैं यहां पे बात करूं तो कहा जाता है कि constitution is mother of all the laws made in India. हमारे देश में जितने भी कानून बनाए गए होंगे ना, सारे कानूनों में सबसे बड़ा कानून कौन है? Constitution of India. जैसे होता है ना जीओटी में मदर ऑफ ड्रैगन्स, ठीक है, तो वैसे हमारे कंट्री में कानून अब बहुत सारे सुने होंगे शायद आप लोगों ने कभी बचपन में, जैसे कंपनीज एक्ट 2013, जीएसटी का एक्ट है 2017, इनकम टैक्स एक्ट है 1961, एटसेट्रा एटसेट्रा, ठीक है। तो कहा गया जितने भी कानूनों की बात कर लो, इसमें ऐसी कोई भी बात लिखी हुई नहीं होनी चाहिए जो कि संविधान के अगेंस्ट में है। अगर रही तो, तो उस बात को अनकॉन्स्टिट्यूशनल कह दिया जाएगा, मतलब कि असंवैधानिक कह दिया जाएगा, और उस बात को फॉलो मत करो, चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये समझा? तो ऐसा यहां पे आपको बोला गया। फिर इसके बाद में कहा गया क्या कि अगर आपको संविधान में लिखी हुई कोई भी बात, कॉन्स्टिट्यूशन में दी हुई कोई भी बात, प्रोविजन, ठीक है, अगर इसको आपको चेंज करना है, दूसरा शब्द बोल सकते हैं अमेंड करना। सर अमेंड करने का मतलब क्या होता है? चेंज करना, ठीक है। अगर संविधान में लिखी हुई किसी भी बात को अगर आप चेंज करना चाहते हैं, अमेंड करना चाहते हैं, तो इसके लिए ऐसा नहीं है कि नरेंद्र मोदी ने बोला अरे सुनो एक बात करो, ये वाले पॉइंट में से इस पॉइंट को हटा दो और ये वाला पॉइंट, ना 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 ना, तुम्हारे कहने से कुछ ना होता। तो रिजिड प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा। रिजिड मतलब कठोर प्रोसीजर। से क्या प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा? सिंपल है, बोले हमारे देश में एक पार्लियामेंट है, ठीक है, ये जो पार्लियामेंट है इसके दो हाउसेज हैं, राज्यसभा है, लोकसभा है। राज्यसभा में 250 लोग बैठे हैं, लोकसभा में 550 लोग बैठे हैं, ठीक है। जो चेंज करना चाहते हो इसका प्रस्ताव यहां पे भी रखो और यहां पे भी रखो। यहां पे जब 126 लोग कम से कम हां बोल देंगे और यहां पे जब दो सौ पचहत्तर नहीं छिहत्तर, 276 लोग जब हां बोल देंगे, तो उसके बाद में आप इसको लेके जाओ द्रौपदी मुर्मू जी के पास में, जो कि कौन है, हमारे देश की प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है फिलहाल। गॉट द पॉइंट. उनके पास में लेके जाओ। अगर उन्होंने भी कह दिया हाँ ठीक है ये वाला काम कर लो, गॉट द पॉइंट, ये बहुत ध्यान से सर, 250 में से 126 लोगों से यहां पे अप्रूवल लेना पड़ेगा, 550 में से 276 लोगों में से यहां पे अप्रूवल लेना पड़ेगा। उसके बाद में भी जो आपके प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हैं, गॉट द पॉइंट, राष्ट्रपति महोदया, राष्ट्रपति महोदया जो हैं उनसे आपको परमिशन, तब जाके बोले भाई साहब वो जो चेंज रहेगा ना उसको इंप्लीमेंट किया जा सकता है। ऐसे नहीं चलेगा कि किसी भी सीएम ने बोल दिया, पीएम ने बोल दिया इसको चेंज कर दो, बोले भाई साहब संविधान में ऐसे चेंज नहीं हो सकता भाई साहब। ये समझ में आया? बोले ठीक है साहब। तो पहले तीन पॉइंट लिंक कर पाएंगे मेरे भाई, क्यों सर? तीनों पॉइंट जो है एक ही चीज से जुड़े हुए हैं, संविधान से। सर फेडरल सिस्टम में संविधान लिखित में होता है, उससे बड़ा दुनिया में कुछ भी नहीं होता है। उसको अगर आपको चेंज करने का है तो क्या करना पड़ेगा? रिजिड प्रोसीजर जो है वो बोले आपको यहाँ पे फॉलो करना होगा और उसके बाद ही आप उसको चेंज करने का काम कर सकते हैं, अदरवाइज बोले चेंज नहीं हो पाएगा। गॉट the point? ठीक है सर। फिर दूसरी बात क्या, सरकार आपको दो मिलेगी सर। जहां जिस कंट्री में सिस्टम जो आपका है वो फेडरल वाला है, मतलब पावर डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो वहां पे जो सरकार आपकी रहेगी वो आपको कितनी मिलेगी? दो सरकार मिलेगी, ड्यूअल गवर्नमेंट। ठीक है, सेंट्रल लेवल पर अदर, अगल, अलग सरकार होगी और स्टेट लेवल पर अलग सरकार होगी, सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट। अगर हमारे देश में prime sorry president of India होंगे तो हमारे देश में गवर्नर ऑफ द स्टेट जो है वो भी रहेंगे। POI president of India, GOS governor of the state. ठीक है, अगर हमारे देश में पीएम है प्रधानमंत्री, तो हमारे देश में सीएम भी है, chief minister. Are you getting the point? यानी कि अगर अपन यहां पे बात करेंगे तो हमारा जो देश है वो बोले भाई साहब 29 स्टेट्स प्लस 9 यूनियन टेरिटरी जो है इनसे मिलकर यहां पे बना हुआ है। ठीक है, तो देश तो है ही है, देश होने के साथ साथ में इसमें बोले स्टेट गवर्नमेंट जो वो भी आपके यहां पे है। अगर यूनिटरी होता तो, तो जो भी काम होता सेंट्रल लेवल पे होता भाई साहब, स्टेट लेवल पे कुछ भी नहीं होता। स्टेट लेवल पे भी अगर कुछ होता तो सेंट्रल जैसे बताता वैसे काम होता आपका वहां पे। ठीक है, चलिए दूसरा सब पावर जो है वो किसी एक के हाथ में नहीं होगा, बल्कि पावर को डेलीगेट किया हुआ रहेगा एट द लोअर लेवल। जैसे अगर मैं आर्मी के बारे में बात करूं, सूबेदार, मेजर, जनरल, फील्ड मार्शल वगैरह वगैरह वगैरह, पावर को क्या किया हुआ है, हायरार्की में कन्वर्ट किया हुआ है। पुलिस वालों के बारे में बात कर लीजिएगा, ठीक है, डीएसपी, एसपी, फिर एसआई, फिर सीआई, फिर वगैरह वगैरह वगैरह, ऐसे डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है। जजेस के बारे में बात करूंगे तो फिर वहां पे भी आपको मिलेगा क्या, स-, सुप्रीम कोर्ट के अंदर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, फिर उसके नीचे के जज, फिर हाई कोर्ट के लेवल के chief justice of high court, फिर उसके नीचे का जज, फिर उसके नीचे का जज, फिर उसके नीचे का जज। ठीक है, फिर इसके बाद में अगर मैं किसी डिपार्टमेंट के अंदर बात करता हूं, जैसे अगर आप बात करते हैं about the ministry of corporate affairs, MCA department, ठीक है, इसमें सबसे ऊपर आपको क्या मिलेगा, एमसीए डिपार्टमेंट का हेड मिलेगा। कौन है फिलहाल? सर निर्मला सीतारमन जी जो हैं वो बोले इसके हेड है। उसके नीचे आपको पता चलेगा कि पूरे कंट्री को मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से सात रीजन्स में डिवाइड किया गया, north, south, west, east, north east, sorry north west, north east, south west, south east और सेंट्रल। गॉट the point? सात डिपार्टमेंट जो आपके हैं वो वहां पे बनाए गए। तो हमारे कंट्री में एमसीए के नीचे काम करने के लिए सात आरडी हैं, रीजनल डायरेक्टर्स। ठीक है, और अगर मैं आरडी के नीचे बात यहां पे करूं तो तकरीबन ये लगा लो कि 25 रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज है भाई साहब।
अलग अलग स्टेट में अलग अलग यूटी में काम करने के लिए there are 25 registrar of the companies are also there, ठीक है, यानी कि हायरार्की बनी हुई है। ये वाली चीज यहाँ पे बताया मैंने आपको पॉइंट नंबर फाइव के अंदर, ठीक है। और फिर इसके बाद में इंपॉर्टेंट वाला सिक्स वाला पॉइंट, सर फोर और फाइव वाला पॉइंट जो है ये दोनों सेम हो गए, क्यों? ड्यूअल गवर्नमेंट है, पावर डिस्ट्रीब्यूटेड है। सिर्फ पीएम के हाथ में सरकार नहीं है, पीएम के अलावा सीएम के हाथ में भी पावर है सर, स्टेट को लेके। सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में पावर नहीं है, कुछ चीजों का पावर स्टेट गवर्नमेंट के पास में भी है। एग्जाम्पल सर, रोड पे बसेस कैसी चलेंगी, कौन सी चलेंगी, फ्री में चलेंगी, कैसे चलेगी, स्टेट गवर्नमेंट डिसाइड करेगा। दिल्ली में बैठा हुआ केजरीवाल कहता है कि महिलाओं के लिए बस की सर्विस क्या है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, मेरी जेब से पैसा दूँगा बोले मैं, भले ही ये बात प्रधानमंत्री को रास आए या फिर ना आए, सीएम वो काम कर सकता है। पंजाब में इलेक्ट्रिसिटी फ्री, दिल्ली में इलेक्ट्रिसिटी फ्री, भले ही आपको सेंट्रल लेवल पे ये वाली बात पसंद नहीं आए, फिर भी बोले अगर आपका जो सीएम है उस पर्टिकुलर जगह का वो चाहे तो ये वाला काम कर सकता है। आप ये नहीं कह सकते कि सेंट्रल को क्यों नहीं पूछा, भैया हमारा मैटर है, हम जो चाहे वो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, राइट। और फिर इसके बाद में आता है last but not the least point, independent judiciary वाला सिस्टम। सर हमारे कंट्री में जो जुडिशियल सिस्टम है, यानी कि अगर मैं यहां पे बात करता हूं कोर्ट्स के बारे में, ठीक है, स्पेलिंग गलत हो गई, माफ कर दीजिएगा। अगर बोले मैं यहां पे बात करता हूं कोर्ट्स के बारे में, तो हमारा कोर्ट किसी सरकार के अंडर में काम नहीं करता है, ठीक है। पीएम नहीं बताता कोर्ट को, अरे सुनो एक काम करो, सो एंड सो बंदा बोले केस आया होगा उसका, किसी का रेप कर दिया उसने, बोले हाँ फ्री कर दो उसको, बोले जाओ जाओ घर जाओ, चलेगा क्या ऐसा? नहीं। तो सब बोले जो कोर्ट है वो खुद डिसाइड करता है कि कौन सी चीज सही है और कौन सी चीज गलत है, कौन सी चीज में सजा दी जानी चाहिए, कौन सी चीज में सजा नहीं दी जानी चाहिए। वो किसी के अंडर में या किसी के दबाव में आके डिसीजन नहीं लेता। जिसकी वजह से कई बार आपने इस बात को सुना होगा, कई बार आपने इस बात को सुना होगा, बोले सुप्रीम कोर्ट ने सेंट्रल गवर्नमेंट को लगाई फटकार, सुप्रीम कोर्ट ने सेंट्रल गवर्नमेंट से कहा कि तुम्हारा ये वाला काम इतना डिले क्यों हो रहा है, इस काम को फटाफट से करो, जनता को बहुत तकलीफ हो रही है। एग्जाम्पल सब कृषि कानूनों का टाइम याद है, एक साल तक आंदोलन चला था। दिल्ली के जितने भी बॉर्डर हैं, सिंध बॉर्डर, फिर टीकरी बॉर्डर, ठीक है, ये सारे जो बॉर्डर हैं वहां पे बोले भाई साहब दो दो तीन तीन किलोमीटर तक पूरी लाइन जो है वो वहां पे लगी हुई। डेढ़ साल हो गया और डेढ़ साल से उस चीज का कोई सॉल्यूशन ही नहीं निकल रहा। सुप्रीम कोर्ट ने फाइनली सरकार से कहा मजाक चल रहा है क्या ये, अबे कर क्या रहे हो? बोले भाई साहब एक मैटर जो है छोटा सा वो तुमसे यहां पे सॉल्व नहीं हो रहा है, फटाफट से इसको सॉल्व करो, अगर नहीं हो रहा है तो बोले जो तुम्हारे कानून है उसको हटाओ बोले।
उसको रिपील करो, हटा दो उसको, ठीक है। और हटा के इनको बोलो सब लोगों को घर जाएंगे और जो भी रहेगा सही तरीके से सारी लोगों के बात को सुन के फिर बोले आप चीजों को यहाँ पे क्या करो, इंट्रोड्यूस करो, अदरवाइज मत करो। फटकार लगा दी सीधा। Got the point. तो ये ध्यान रखिएगा कि जो भी हमारे कंट्री का जुडिशियल सिस्टम है वो किसी भी सरकार के या पॉलिटिकल पार्टी के अंडर में काम नहीं करता है, उसका अपना इंडिपेंडेंट जुडिशियल सिस्टम जो है वो बोले वहां पे रहता है, ठीक है। तो मेनली अगर मैं यहां पे बात करूं तो these are the six, ये रहने दूं क्या, these are the six points जिससे ये समझ में आता है कि हमारे देश का जो स्ट्रक्चर है वो कौन से वाला है, फेडरल वाला स्ट्रक्चर है भाई साहब मेनली। लेकिन साथ में जैसा मैंने आपसे कहा यूनिटरी सिस्टम भी है भाई साहब, कुछ चीजों के लिए पावर जो है वो एक ही अथॉरिटी के पास में है, that is what central government. जैसे सब बोले हमारे कंट्री में अगर मैं एटॉमिक एनर्जी के बारे में बात करूं, हमारे कंट्री में अगर मैं इंडियन रेलवे के बारे में बात करूं, हमारे कंट्री में अगर मैं आर्म्स एंड एम्यूनिशंस जो है उनके बारे में अगर मैं बात करूं, तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में अथॉरिटी भाई साहब, वही डिसाइड करेगा कि क्या करना है और क्या नहीं करना है। Got the point. तो ये जो चीज है इसको आप क्या करेंगे, ध्यान में रखेंगे। अंडरस्टूड द पॉइंट भाई साहब। यहां तक किसी को कोई भी डाउट है क्या, जल्दी से बता दीजिएगा, जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से बता देंगे भाई साहेब। यहाँ पे समझ में आ गया क्या सर? 2500 में बुक्स मिलेगी क्या? मॉड्यूल नहीं, मॉड्यूल नहीं मिलेगा जहां तक मेरा ख्याल है। mcqs की जो किताब है वो आपको मिल जाएगी। चलिए क्लियर है भाई साहेब, जल्दी से बता देंगे। Good to go, good to go, good to go, good to go, yes और नो? सोनू पाल दोबारा करना पड़ेगा बेटा रजिस्ट्रेशन। नवंबर में जो आपने रजिस्ट्रेशन किया था, एग्जाम नहीं दिया तो वो जा चुका है, अब आपको वापस एडमिशन लेना पड़ेगा, फिर से आपको फीस पे करनी पड़ेगी और तब जाके आप चीज़ों को कर पाएंगे। सर आप इतना इंडिया को बोल रहे हैं कि मुस्लिम्स के लिए कोई आ, वेद नहीं करता, तो हिजाब को क्यों मना करते हैं? हिजाब को कोई मना नहीं करता। कौन मना करता है हिजाब को? किसने बोला कि हिजाब को मना किया जाता है? कोई मना नहीं करता, पर आप घर पे पहनिए। पब्लिक जो जगह है वहां पे अगर मैं बात करूंगा, मतलब अगर मैं स्कूल्स के बारे में बात करूं, राइट, स्कूल में यूनिफॉर्म डिसाइडेड है, कॉलेज में यूनिफॉर्म डिसाइडेड है, वहां पे अगर कोई हिंदू आदमी है वो अगर अपना भगवा पहन के वहां पे आ रहा है, क्या ये सही होगा? मैं तो वो चीज़ को भी गलत बोल रहा हूँ, ठीक है। कई बार ऐसा होता है, मतलब पता नहीं, मतलब बच्चों को ज्ञान का अभाव होता है या फिर दिमाग में कुछ ऐसा भर दिया जाता है जिसकी वजह से चीज़ों को पूरा समझ नहीं पाते। ऐसी एक बार मतलब पहले डिस्कशन चल रहा था तो मैं चीज़ों को बता रहा था और जो भी चीज़ें मैंने वहाँ पे बताई तो मैंने ऐसा नहीं किया कि मतलब मैं कोई एक चीज़ के लिए बोल रहा हूँ, मैंने दोनों चीज़ें के लिए बोला। जैसे मैंने कहा कि अगर कोई स्कूल है जिसमें यूनिफॉर्म बताई गई है कि ये कलर की आपको ड्रेस पहन के आनी है, तो वहां पे अगर आप हिजाब पहन के जा रहे हो और या फिर अगर आप भगवा जो है वो पहन के जा रहे हो, भगवा जो है वो पहन के जा रहे हो, तो दोनों ही चीजें जो हैं वो वहां के वहां पे क्या है, गलत है, राइट। एक बच्चे का मेरे को वहां पे मैसेज आता है पर्सनली इंस्टाग्राम पे, मुस्लिम बच्चे का मैसेज आता है, सर बोले आप बहुत बड़े काफिर हो, अल्लाह ताला जो है वो बोले आपको मौत की सजा देगा। मैं कहा क्यों भाई, मैंने क्या कर दिया? बोले आप हेट फैला रहे हो। मैं कहा मैं कैसे हेट फैला रहा हूँ? बोले आप हमारे हिजाब के बारे में उल्टा सीधा बोलो। मैं कहा मैं तो नहीं बोला, और मैंने ना किसी का पक्ष लिया ना मैंने किसी के बारे में उल्टा सीधा कहा। मैंने भगवा के बारे में भी वही चीज कही जो मैंने बोले, उसका मैं क्या करूं, आप अपने भगवा के बारे में क्या बोल रहे हो उसका मैं क्या करूं? अरे ये क्या बात हुई भाई, ये तो मतलब सीधा सीधा पॉइंट हो गया कि आप लड़ाई करना चाहते हो। मैं लड़ाई करना नहीं चाहता हूं। सिंपल तरीके से मैं एक ही बात बोलना चाहता हूं कि जब हम बात कर रहे हैं पब्लिक प्लेटफॉर्म के बारे में, हमारा धर्म, हमारी चीजें अपनी है, ठीक है। इस चीज को हम दूसरों पे थोपने का काम नहीं कर सकते। रोड पे खड़े होके अगर मैं हनुमान चालीसा जो है वो लाउड स्पीकर पे वहां पे बजाऊं या मैं वहां पे गाऊं, दिस इज रॉन्ग, ये सही नहीं है। मुख्यमंत्री के घर के सामने जाके हनुमान चालीसा या नमाज में पढ़ के वहां पे आऊं, this is not good. Got the point. आपका हनुमान चालीसा पढ़ना, आपका नमाज पढ़ना, ये आपका अधिकार है आपके रिलीजन के हिसाब से, इवन संविधान के हिसाब से। लेकिन ये चीज मैं किसी और के सर पे खड़े होके गा रहा हूं, क्या ये सही होगा? आंसर इज नो सर, दोनों चीजें गलत है। तो वो भाई का मेरे को वहां पे वापस से कमेंट आया, सर बोले बहुत बेकार आदमी हो आप, बहुत घटिया आदमी हो आप। ठीक है sir, thank you so much for the उपाधि देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैंने कहा अब किसी को समझ में नहीं आता तो क्या कर सकते हैं अपन, कुछ कर ही नहीं सकते इस केस में, है ना। तो ये वाली चीज़ है, तो प्लीज़ यार ऐसा मत किया करो, <clears throat> राइट। चलिए, हाँ जी सर, ये रिटर्न नोट्स कहाँ मिलेंगे? अब तुम लेट क्लासेस को लेट ज्वाइन क्यों करते हो, मेरे को ये नहीं समझ में आ रहा। क्लासेस को लेट ज्वाइन क्यों करते हो, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा। ये जो नोट्स हैं जो रिटर्न वाले हैं, ये वाले जो नोट्स हैं वो आपको कहाँ पे मिलेंगे? इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप का जो ग्रुप रहेगा ना, वहां पे आपको मिलेंगे, ठीक है। उसके डिस्क्रिप्शन में आप जाइएगा, वहां पे आपको मिल जाएगा। चलिए डन छे डन छे डन छे डन छे डन छे डन छे डन छे, चलिए ओके।
नसीम शेख, भैया मैंने कोई स्टार्ट नहीं किया यार, मैं तो नॉर्मल चीज़ें बता रहा था। अब तुम उसको पॉलिटिकल लेके जा रहे हो या रिलीजियस बात पे लेके जा रहे हो, मैं क्या कर सकता हूँ, मैं तो कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। चलो <clears throat> ओके, लेट्स मूव अहेड, बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं अगले टॉपिक में, राइट, डन। अगला पॉइंट यहाँ पे आता है कि सर बोले अगर हम यहाँ पे बात करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से, हमारे संविधान के हिसाब से, अगर बोले हम यहाँ पे अथॉरिटीज के बारे में बात करें, किसके बारे में बात करें, अथॉरिटीज के बारे में बात जो है वो यहाँ पे करें, तो हमने क्या कहा, तीन टाइप के अथॉरिटीज है भाई साहब, चाहे आप सेंट्रल लेवल पे बात कर लो, चाहे आप स्टेट लेवल पे बात कर लो, तीन टाइप की अथॉरिटीज है। कौन सी कौन सी टाइप की? सबसे पहला लेजिस्लेटिव वाली बॉडी, ये क्या करती है, कानून बनाने का जो काम है वो बोले यहाँ पे करती है। गॉट द पॉइंट, कानून बनाने का काम जो है वो यहाँ पे करती है। आ, सर अभी हमारे पंजाब में पग और टर्बन, टर्बन अलाउड है, बट स्कूल की ड्रेस के कलर की मैचिंग। अब हम लड़ने थोड़ा लग जाएंगे। हाँ नहीं ठीक है, मतलब वो छोड़ दो। अच्छा इसमें एक चीज़ और भी आती है कि यहाँ पे एक पॉइंट और आया, अगर मान लीजिए, अच्छा मैं अगेन यहाँ पे बता देता हूँ भाई साहब कि मैं यहाँ पे कोई पॉलिटिकल चीज़ के हिसाब से बात नहीं कर रहा हूँ और ना ही मैं यहाँ पे कोई रिलीजियस चीज़ के हिसाब से बात कर रहा हूँ, मैं नॉर्मल इंसानियत की जो चीज़ होती है ना उसके हिसाब से बात कर रहा हूँ। अगर मैं बात करता हूँ हिजाब के बारे में, ठीक है, हिंदुओं में अगर हम बात करेंगे तो मैं बात करता हूं घूंघट के बारे में। एवरीबॉडी नोज अबाउट द घूंघट भाई साहब। अगर आप हरियाणा में या राजस्थान में या फिर अगर आप जाते हैं यूपी में और बिहार में, तो वहां पे ना घूंघट करने की प्रथा है, घूंघट करने की प्रथा है। लड़कियां जो है, शादीशुदा जो महिलाएं होती है, उनको क्या करना होता है, घूंघट करना होता है, ठीक है। चलिए अब एक तरफ से अगर मैं बात करूंगा तो हिजाबी घूंघट ही हो गया, वो आपके रिलीजन में एकदम सही है, घूंघट अपनी रिलीजन में एकदम सही है। लेकिन एक बात बताओ, कोई लड़की कॉलेज जा रही है, स्कूल जा रही है और उसने घूंघट किया हुआ है या हिजाब पहना हुआ है, सवाल ये है वो लड़की है या लड़का है, कैसे पता कि वो कौन है? अगर अभी रिसेंटली शायद आपने बीच में एक वो सुना होगा, क्या बोले, एक आदमी प्यार में इतना डूबा हुआ कि अपनी गर्लफ्रेंड की जगह पे एग्जाम सेंटर में एग्जाम देने के लिए चला गया, उसने क्या किया, मेकअप किया और अपने आप को लड़की जैसा बना लिया। मेरा सवाल यहां पे यह है कि अगर मान लीजिए घूंघट या हिजाब स्कूल में या कॉलेजेस में अलाउड हो तो ये तो उसके लिए बाएं हाथ का खेल हो जाता।
ये तो उसके लिए बायां हाथ का खेल हो जाता, वो जाता सीधा वहां जाके पेपर लिख के आता, पेपर में पास, पास कोई और हो रहा है, एग्जाम कोई और दे रहा है, क्या ये चलेगा? क्या ये नहीं चलेगा? अरे वेट ना पॉइंट। तो कुछ चीजों को हम जोड़ के देखते हैं पॉलिटिकल या फिर रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन आप उसको इंसानियत के पॉइंट ऑफ व्यू से भी जोड़ के देख के चलो। सर तो फिर टर्बन क्यों अलाउ की जा रही है? उससे किसी का मुंह नहीं छुप रहा है। अरे गेटिंग द पॉइंट? आप टोपी पहन के जाइए, कोई मना नहीं करेगा। क्यों? उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा सर, उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। उसके अगेंस्ट में अगर कोई लॉ लाने की बात करता है तो I will say कि वो गलत है, ठीक है, I will say कि वो गलत है, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो ये बात को ध्यान में रखिएगा। चलिए ओके भाई साहब, सो लेट्स मूव अहेड, बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं अगले टॉपिक के बारे में। क्या कहता है भाई साहब? सबसे पहली बात बोले जो कानून बनाने का काम करती है। अगर मैं ये सेंट्रल लेवल पे बात करूंगा तो सेंट्रल लेवल पे आपका है पार्लियामेंट, और अगर बोले मैं बात करूंगा स्टेट लेवल पे तो ये आपका आता है कौन सा? स्टेट का लेजिस्लेचर, ठीक है। यहां पे क्या आ जाएगा? स्टेट का आपका लेजिस्लेचर जो रहेगा वो यहां पे आपका आ जाएगा, ठीक है। Ankit, don't cross the limit, do not cross the limit. ये हर किसी के लिए सेम ही चीज है, ये हर किसी के लिए सेम चीज है, ठीक है। अगर मैं बात करूं तो जो लोग मुस्लिम नहीं है, जो हिंदू हैं, वो भी कोई दूध के धुले हुए नहीं है। एज I said earlier, जैसा कि मैंने आपसे यहां पे कहा कि ना तो मुस्लिम और ना ही हिंदू कल्प्रिट है। कल्प्रिट कौन है? कल्प्रिट है वो लोग जो अपने पॉलिटिकल एजेंडा के हिसाब से लोगों का गलत फायदा उठाते हैं, लोगों को बहकाने की कोशिश करते हैं। Got the point? तो ऐसे भी लोग हैं जो कि घूंघट के आड़ में आते हैं, अपने आप को औरत बनाकर किसी कोर्ट में जाते हैं और कोर्ट में जाके किसी का मर्डर करके आ जाते हैं। तो these type of people are also there. खैर छोड़ो, उसका कोई मतलब नहीं है डिस्कशन करके, नेवर एंडिंग टॉपिक है। हाँ जी, तो पार्लियामेंट की बात अगर मैं यहाँ पे करूं तो एक आपका प्रेसिडेंट है, दूसरा आपका कौन है? काउंसिल ऑफ द स्टेट है, जिसको आप राज्यसभा भी कह सकते हैं, और तीसरा बोले आपका क्या है? लोकसभा। इन सबको मिला के अगर अपन बात यहाँ पे करेंगे तो उसे क्या कहा जाएगा? पार्लियामेंट का नाम जो है वो यहाँ पे दिया जाएगा। This will be called as what? Parliament. Understood point भाई साहब? ठीक है सर, चलिए फिर इसके बाद में अगर मैं स्टेट लेवल पे बात यहाँ पे करूं तो आगे आपका कौन सा? स्टेट लेजिस्लेचर। कौन है? State legislature. Got the point? चलिए तो यहाँ पे ध्यान से छह स्टेट आपके ऐसे हैं जिसमें से एक है आपका यूपी, दूसरा है बिहार, तीसरा है महाराष्ट्र, चौथा है आंध्र प्रदेश, फिर है तेलंगाना स्टेट और फिर उसके बाद में है कर्नाटका।
ध्यान रखेंगे क्या कहा यहाँ पे, यूपी है, बिहार है ऊपर में। अगर मैं इंडिया के हिसाब से बात करूं तो यूपी और बिहार, बीच में आपका है कौन सा, महाराष्ट्र, फिर नीचे अगर आप बात करेंगे तो आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और कौन सा है, कर्नाटका। Got the point. चलिए सर, वहां पे तीन चीजों को मिला के आपका बनता है state legislature. Got the point. तीन चीजों को मिला के अगर मैं यहां पे बात करूंगा तो आपका वहां पे बनता है क्या, स्टेट लेजिस्लेचर। कौन कौन, गवर्नर ऑफ द स्टेट पहला, दूसरा विधानसभा, that is what the legislative assembly, तीसरा सर लेजिस्लेटिव काउंसिल मतलब कि क्या, विधान परिषद। गॉट द पॉइंट. चलिए वैष्णवी सिंह परमार सर, क्या ये नोट्स काफी रहेंगे या फिर we need to go through the module also? जो भी करना होगा, जहां से भी पढ़ना होगा, वो बस आपको क्लास में करना है। आज अपन ये वाले नोट्स में से पढ़ रहे हैं, कल अपन मॉड्यूल में से भी पढ़ेंगे। चैप्टर आपका यहाँ पे कंप्लीट होगा तो फिर अपन मॉड्यूल में जाएंगे और मॉड्यूल में जाके अपन ये क्रॉस चेक करेंगे कि वहां की सारी इंफॉर्मेशन जो है वो अपन यहाँ पे क्लियर कर ली और या फिर नहीं करी। ये सब अपन यहाँ पे क्या करने वाले हैं, देखने वाले। Understood the point. चलिए फिर इसके बाद में बोले इन छह स्टेट्स को छोड़ के अगर मैं बाकी स्टेट्स की बात करूं तो वहां पे क्या है, सिर्फ दो ही है। एक आपका गवर्नर है तो दूसरा आपका क्या है, लेजिस्लेटिव असेंबली है। एक है आपका गवर्नर और दूसरा आपका क्या है, लेजिस्लेटिव असेंबली। ठीक है, चलिए फिर इसके बाद में अगर मैं दूसरी अथॉरिटी की बात करूं, executive authority, also called as what, administrative authority. क्या करती है सर, बोले जो कानून यहां पे बनाया गया होगा उसको इंप्लीमेंट करवाने का काम करती है, उसका पालन करवाने का काम करती है, उसको फॉलो करवाने का काम जो वो यहाँ पे करती है। ठीक है, इससे बोले क्या कहा जाता है, मिनिस्ट्री बोल दोगे तो भी चलेगा, डिपार्टमेंट बोलोगे तो भी चलेगा। ये भी सेंट्रल लेवल पे भी काम करती है और स्टेट लेवल पे भी काम करती है। Sir example, sir ministry of health, ministry of education, ministry of क्या बोलेंगे इस चीज को, external affairs, ministry of finance वगैरह वगैरह वगैरह, सब बहुत सारी मिनिस्ट्रीज हैं। Right, done. फिर इसके बाद में अगर मैं बात करता हूं तीसरे लेवल पे, नाम क्या आएगा, जुडिशियल बॉडी। सर जो इस बात को इंश्योर करती है कि जो कानून बनाया गया है उस कानून के हिसाब से जस्टिस यानी कि न्याय जो है वो बोले यहां पे दिलवाया जा सके। What the point. Central level पे जो सबसे बड़ी अथॉरिटी है उसे क्या कहा जाएगा, सुप्रीम कोर्ट। पूरे कंट्री में एक ही है। Got the point. और किसी भी टाइप का कोई भी केस क्यों ना हो, जो बड़े लेवल का रहेगा वो बोले कहां जाएगा, सुप्रीम कोर्ट के पास में जा सकता है। कैसे जाएगा उसके बारे में लॉ में दिया हुआ है। सर स्टेट लेवल पर अगर मैं सबसे बड़े कोर्ट के बारे में बात करूं तो कोर्ट का नाम आएगा हाई कोर्ट, जो कि स्टेट लेवल पे काम करता है और स्टेट लेवल पे ये सबसे बड़ा कोर्ट जो है वो यहां पे माना जाएगा। फिर इसके बाद में अगर मैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पे बात यहां पे करूं तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे एक कोर्ट आपका होता है जिसे कहते हैं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, और उसी के पैरेलल एक और कोर्ट आपका होता है जिसे कहा जाता है सेशन कोर्ट। सर दोनों में क्या फर्क है, कल की क्लास में बातें करेंगे, ठीक है। और फिर इसके नीचे अगर मैं बात करता हूं यहां पे सबऑर्डिनेट कोर्ट के बारे में, अगर मैं यहां पे बात करता हूं लोअर कोर्ट के बारे में तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो आपका है उसके नीचे जो कोर्ट काम करता है उसे कहा जाएगा सबॉर्डिनेट, बोल दोगे तो भी चलेगा, और लोअर कोर्ट अगर आपने इसको बोल दिया तो भी चलेगा, राइट। और अगर मैं सेशन कोर्ट के नीचे जो कोर्ट है उसके बारे में बात यहां पे करूं तो उसे क्या कहा जाएगा, मजिस्ट्रेट्स का नाम जो है वो यहां पे दिया जाएगा, जुडिशियल मजिस्ट्रेट। सब बोले मजिस्ट्रेट होते हैं, कोर्ट ऑफ मजिस्ट्रेट आपका वहां पे रहता है। अब एग्जैक्टली किस तरीके से होता है इसके बारे में बात जो है वो अपन अगली क्लास में डिटेल में करेंगे, राइट। तो यहां तक जो भी पढ़ा, किसी को यहां तक कोई डाउट बता देंगे। दीक्षांत सुरकर का कहना है कि सर थोड़ा सा फास्ट हो रहा है, तो बाकी बच्चे को बता देंगे क्या ये फास्ट हो रहा है या फिर नॉर्मल स्पीड पे। सर आर्टिकल 370 तो रिमूव हो गया है, तो आर्टिकल तो अब 394 ही है ना? नहीं बेटा ऐसा नहीं होता है, ये बहुत ध्यान से सुनिएगा। कल परसों अपन पढ़ने वाले हैं कि पहले एक आर्टिकल 31 हुआ करता था, ठीक है, इसको बोले क्या कर दिया गया है, ओमिटेड कर दिया गया। सर ओमिट करने का मतलब क्या होता है, मतलब इसके अंदर जो भी बातें वहां पे लिखी हुई है ना, उन बातों को यहां पे कट कर दिया गया। Got the point. मतलब आज भी अगर संविधान में आप देखोगे तो वहां पे आपको आर्टिकल 31 जो है वो लिखा हुआ मिलेगा, लेकिन उसके सामने आपको ये लिखा हुआ मिलेगा ओमिटेड। आपको ऐसा नहीं मिलेगा कि आर्टिकल नंबर 30 फिर उसके बाद में आर्टिकल नंबर 32, आपको ऐसा नहीं मिलेगा। Understood the point. चलिए तो ये ध्यान में रखिएगा। Everything clear sir, study law exam with me, आपकी मर्जी बेटा, जैसा आपको सही लगे आप वैसा कर सकते हो। बस कौन है ये कोठिया चिंतन, बेटा स्पैम मत करो। 21 दिसंबर को 3000 का इंक्लूडेड बुक्स रजिस्ट्रेशन किया था, लेकिन अभी तक बुक्स नहीं आई, आ जाएंगी। कई बार ऐसा होता है कि आपका एग्जाम होने के बाद में आपकी बुक्स आती हैं, ठीक है। मैक्सिमम जो है इन्हीं के कमेंट्स हैं, बताओ, सिर्फ दो लोगों के। सी ए चिराग जैन, एमसी की बुक कितने दिनों में आती है? इसका आंसर मैं दे चुका हूं बेटा, फिर से आप स्पैम कर रहे हो। थोड़ा सा फास्ट है, चलो कोई बात नहीं, अपन कल से और कम स्पीड करेंगे। Now article 31 is a legal right? No Manas, it is not like that. Article 31 जो है वो ओमिट हो चुका है। आर्टिकल 300 ए जो है वो है आपका लीगल राइट, उसमें क्या दिया हुआ है वो अपन कल बात करेंगे, कल नहीं परसों नरसों जब भी।
ठीक है, चलिए ओके भाई साहिब, तो फिलहाल के लिए एक काम करते हैं, रुकते हैं यहीं पे ही और मिलते हैं अगले क्लास के अंदर। Till then take care, bye bye and love you all. लेकिन भाई साहब जाने के पहले वापस से आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि CSCartindia और प्रवीण सर के एफर्ट्स अगर आपको पसंद आते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को आप लाइक ज़रूर से कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में आज की क्लास का जो रिव्यू है वो भी आप याद से दे दीजिएगा। मिलते हैं अगले वाली क्लास के अंदर। Till then take care, bye bye and love you all.